हलो गाईज जैहिंद कैसे आप सभी लोग उमीद करता हूँ सभी बहुत ही बढ़िया होंगे सो गाईज हम लोग जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं हमारे करेंट अफेर्स के लेक्चर को तो चलिए शुरू करते हैं तो यह पीएसी के करेंट अफेर्स का लेक्चर है जो कि आपके लिए काफी जादा इंपॉर्टेंट है की तसकरी जो है 2016 और 2020 के बीच पे जो है वो की गई है एक रिपोर्ट बता रही है 28 ऐसे केसे जो है वो सामने नजर आए हैं जहापर 19,050 के आसपस टन जो है लाल चंदन की लकडियों का जो है वो देखने को मिला है और इस रिपोर्ट को जो है वो प्रोवाइट किया है CITES ने जिसका फुल फॉर्म है Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora Red Senders लाल चंदन की जो है अगर हम लोग बात करें तो यह प्रजाती जो है वो 53% biggest importer illegal locks Red Sender का देखने को मिला है यह रही चाइना के पास जो है वो सबसे ज़ादा लाल चंदन की जो है वो तसकरी हो रही है राइट सबसे ज़ादा मतलब इंपोर्ट जो है वो हो रहा है illegal locks Red Sender का लाल चंदन की बात करें तो इसकी डिमांड जो है वो furniture बनाने के लिए, handicrafts के लिए, musical instruments के लिए वो बहुत ज़ादा है चाइना और जपान में इसकी डिमांड बहुत ज़ादा है और Red Dye जो है इसकी ये जो लाल चंदन की जो लखड़ी है उससे लाल कलर की Dye जो निकलती है वो basically कपड़ा बनाने की industry में, textile industry में, medicine industry में, food industry में भी उसका उपयोग किया जाता है और import जो Red Sender का जो है वो prohibited band है Red Sender को जो है वो import नहीं किया जाता है इंडिया के अंदर Red Sender एक प्रजाती हम लोग को देखने को बिलती है ये याद रखना IUCN की Red List के according International Union for Conservation of Nature की Red List के according Red Sender's लाल चंदन जो है वो endangered प्रजाती है और Wildlife Protection Act 1972 के Schedule 4 के अंदर इसको protection जो है वो दी गई है Forest Department जो आंदर प्रदेश के हैं उनके according illegal जो ये लकडियों की smuggling जो हो रही है तो वो चित्तौर, YSR, कडपा, नलौर और कुर्णूल district में जो है वो पाई गई है और Red Sender's Anti-Smuggling Task Force भी हम लोग को एक देखने को मिलता है जिसको आंदर प्रदेश की सरकार ने जो है वो especially उसके Forest Department जो है वो 2014 में बनाया था याद रखना Red Sender Anti-Smuggling Task Force आंदर प्रदेश का इसके लबाँ Space और IT से रिलेटेड ये से रिलेटेड ये सेक्टर हम आइडिफाई किये है Indian मना एस Indian Objects के तौर पर मना जिसे इंडिया की जो सेटलाइट स्पेस में जाती है सेटलाइट के एक लाइफ होती है एक लाइफ के बाद सेटलाइट खराब हो जाती है तो वो एक मलवा बन जाता है एक कछरा बन जाता है और फिर जब ये आपस में सेटलाइट टकराती है तो चूर चूर होती है तो और मलवा जो हो बनता है तो बुर रहे हैं बहुत जादा इंडिया का मलवा जो है वो धर्ती के ओर्बिट पर घूम रहा है Union Minister जिदेन सिंग का कहना ये है कि Object को Track किया गया है और Catalog किया गया है January 20 तक इस US Space Command के द्वारा तो Object की Tracking करी है US Space Command ने इनका कहना है Union Minister जिदेन सिंग जी का कहना ये है कि External Agency जो है वो Allow नहीं कर रही है ISRO की Facilities को प्योग करने के लिए और सिर्फ Non-Government Indian Entities जो होगी उनको Allow किया जाएगा कि वो ISRO की Facilities को यूज कर सकेंगे मलब कोई बाहर की Company यानि की Foreigner Company जो है वो ISRO की Facility यूज नहीं कर सकती है सिर्फ एक Indian Company वो भी NGO टाइप की तो वो ISRO की Facility यूज कर सकती है और Technical Support जो है वो Provide करा सकती है इन Space Regulator के तौर पर और Minister का कहना ये भी है कि ISRO का System जो है Safe और Sustainable Operation Management के लिए वो 2022 में Setup किया गया था इसने Establish किया है और Focus Efforts यानि की प्रयास कर रहे हैं कि हम Monitor कर सकें कि हमारे कितने Object ऐसे हैं जिनका टकराने का डर बहुत जादा है कोलीजिन का Threads इनका जादे क्योंकि ये जो हमारे Space के Object आपस में टकराएंगे ने कि Satellite आपस में टकराएंगी तो मलबा तो और बढ़ेगा ही बढ़ेगा और इससे जो है वो बहुत नुकसान होगा करोड़ो रुपे का नुकसान भी होगा क्योंकि देखो एक Satellite को launch करने में कितने करोड रुपे जो है वो लग जाते है तो पैसों का नुकसान होगा प्लस अगर Satellite खराब होती तो बहुत सारी Services जो है वो भी हो जाएंगी तो ये भी एक चीज़ आपको पता है ओरड़ी Minister के According इस लोगी Facilities ने जो है वो जो मलब कुछ इस लोगी Facilities जो NGO यूज कर रही है जैसे कि Sky Route Aerospace इसका उपियोग जो है वो किया जा रहा है Rocket Launch Complex जो हम लोग को देखने को मिलता है बहाँ पर तो ये Basically Mission Praram के त्रू जो है वो इसको रखा जा गया है अगनी कुल Cosmos एक हम लोग को देखने को मिलता है इसका उपियोग किया जा रहा है Vertical Test Facility के तौर पर Rocket Launching Station ही हम लोग को देखने को मिलता है तिरूबंत पुरम में Hot Testing जो इंजन अगनी LED जो हम लोग को देखने को मिलता है तो उसकी टेस्टिंग के लिए इस एरिया को उपियोग किया जा रहा है NGO's के द्वारा तो ये चीज़ आप थोड़ी सी द्याल में रखिएगा अब जहारकंड से एक न्यूस आ रही है Union Home Minister अमिच शाह जी ने जो है वो Foundation Stone जो है वो रखा है अधार शीला जो है वो रखी है IFFCO Nano Urea Liquid Fertilizer Plant की और ये जहारकंड के अंदर हम लोग को ये IFFO Nano Urea Liquid Fertilizer Plant जो है वो देखने को मिल रहा है तो ये दूसरी विज़ेट अमिच शाह की जहारकंड में इस साल की देखने को मिल रही है इस से पहले जो है वो जनवरी 2023 में जहारकंड पे विज़ेट किया था आमिच शाह जीन ने विज़ेश संकल प्रेली की बिगनिंग के अफसर पर जो 2024 की एलेक्शन से पहले होगी है निकि ये वो कर रहा है कैंपेइनिंग वगरा कर रहा है अभी इनिशल स्टेज की केंपेइनिग सो विज़ेशंकल प्रेली का सेकंड फेस का में अबजेक्टिव यह है कि पार्टी मेंबर्स जितने भी हम लोग को देखने को मिल रहे है जितने भी जैसे बीजेपी के जो मेंबर्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं तो उनको चहाए वो शशक्त बनाना मजबूत कर रहे हैं या उनको basically motivate करना है तो यह mainly objective हैं लोग को देखने को मिल रहे हैं तो आप ध्यान रखिएगा ये दुनिया का पहला नैनो यूरिया लिक्विट प्रांट गुजरात के अंदर हमें देखने को बला था जिसका ओनरेबल प्राइमरिस्टर ने उद्गाटन किया था फिर उसके बाद हम लोग को जह है वो देखने को मल रहा है कि IFFCO नैनो यूरि यूरिया का उपियों को आप जानते हैं कि प्लांट के लिए बहुत जादा हम लोग को जह है वो देखने को मिलता है और यह चोटी मात्रा में है तो काफी धीरे-धीरे रिलीज होंगे और उसका वेस्टेज भी जह हो काफी कम होगा और इस टॉपिक को हमने काफी नीटिल म के बीच में हम लोग को देखने को मिलेगा और इसको और इसको और्गनाइज किया जा रहा है इंडिया पल्सेस एंड ग्रेंज असोसियेशन के द्वारा जो कि एक टॉप लेवल की ट्रेड बॉड़ी है काफी सारे स्टेक होल्डर्स 20 कंट्री से यहाँ पर आएंगे एक सा बनाये जा सके और यह जो टीपी सी यह जो हम लोग को देखने को मिल रहा है तो यह इसका छटा एडिशन है याद रखिएगा छटा एडिशन और यह साल की थीम भी आपको जह हो थोड़ी सी ध्यान में रखने है सस्टेनिबिलिटी ओफ पल्सेस सेक्टर और यह जो है जो ह आज की रिट में क्लाइमेट चेंज के जो एडवर्स एफेक्ट है क्योंकि आपको बताए कि क्लाइमेट चेंज के करण क्रॉप फेलियर्स हम लोग को देखने को मिलता है फसलें खराब हो जाती है तो उसको टैकल करना है और यह भी धान में रखना है इंडिया जो है वो ल International Solar Alliance इंडिया और फ्रांस का एक initiative है अभी कुछ दिनों पहले यह topic को मैंने पढ़ाया था जब हम लोग Renewal Energy के topic को जो है वो डिसकस कर रहे थे environment के topic को तब हमने डिसकस किया था General Studies की क्लास में तो International Solar Alliance का main objective यह है कि जो भी countries Tropic of Cancer और Tropic of Capricorn के बीच में हमें देखने को मिलती ह तो उन countries को जो है वो एक साथ लेकर आना कि वो countries जो है वो solar energy जाता से आता जो है वो produce करें तो इस पर mainly इनका काम होता है और इनका main objective यह है कि 1 trillion US dollar का investment जो है solar energy के ओपर 2030 तक करना है तो Brazil और Congo full member बन गया है ISA की Brazil full member बन चुकी है International Solar Alliance की और India ने instrument of ratification Brazil को है वो handover कर दिया है इंडिया ने इवन Congo को भी जो है वो welcome किया है International Solar Alliance में और Congo के ambassador Raymond Serge Bale तो यह Republic of Congo की जो हमें देखने को बलते हैं इन्होंने भी framework agreement साइन कर लिया है Congo भी जो है बाब eligible है कि वो participate कर सकती है International Solar Alliance की activities में चार Indian American lawmakers इनको appoint किया गया है as a member of key US house committee एक important United States की house committee है उस committee में चार Indian American lawmakers है Parliamentarians है तो चार बहुती जाने माने Indian American lawmakers यह हमें देखने को बल रहा है प्रमीला जैपाल अमी बेरा राजा कृष्णमूर्थी और रो खन्ना तो यह जो है इनको appoint किया गया है तीन house committees के member के तौर पर और प्रमीला जैपाल को जो है वो इनको जो है वो house judiciary committee की एक subcommittee है immigration, integrity, security और enforcement की तो उसकी यह member जो है वो बनी है इन्होंने 7th congressional district भी जो है वो Washington के अंदर represent जो है वो करी थी और यह पहली South Asian woman भी है जिनको United States house of representative में elect किया गया है तो बस यह इतना कुछ detail में जाननी के आवशक्ता नहीं है बस यह इनके चार members के जो है वो नाम थोड़े से बस ध्यार में रखो यह जीज आपके लिए important है जो United States की जो parliament है उसकी एक committee के member जो है वो बन गाए है ठीक है अब Australia का नया पाँच डॉलर का बिल हम लोग को देखने को मिल रहा है it will not feature an image of Kings Charles III बिल का मतलब बता है actually कि money को पैसो को बिल बोलता है तो यह चीज भी आपको बता होना चाहिए जिस हापन बोलते हैं कि पैसा देतो तो बिल वहाँ पर बिल चलता है बिल का मतलब वो नहीं है कि बिल किसी प्रकार का बिल या फिर कानूम धनाने वाले बिल वो नहीं है पैसे की बात हो रही है तो इसमें Kings Charles III की image जो है वो नहीं होगी इस पांच डॉलर के आप बोल सकते है नोट में तो यह चीज़ बताई आ रही कि अब यह British Monarchy को जो है वो currency नोट से जो हो phase out कर रही है तो यह fact बहुत important है अब पांच डॉलर का जो नोट है Australia के अंदर तो उसमें British Monarchy को जो है वो out कर दिया है अब धीरे धीरे करके Australia British Monarchy को हतम कर रही है तो Australia का Reserve Bank जो है उसने announce किया है कि नया design इसमें late Queen Elizabeth second की जो है वो portrait जो है वो दिखाई जाएगी right replace हो है वो किये जाएगी और bank ने कहा यह भी है कि aim जो है decision का वो यह है कि पहले Australian के culture और history को जो है वो सम्मान करना bank का कहना यह है कि Australian Parliament जो है यह बतारे कि 5 डॉलर के bank note जो है उसके दूसरे side भी जो है वो कुछ चीज जो है वो अभी भी कुछ चीज इनको जो है वो दागनी है उस पर यह नहीं कि उसको print जो है वो कराना है डिजाइन करवानी है तो उसके लिए विचार जो है वो करना है King Charles है वो अभी भी Australia के coins में हम लोग को जो है वो नज़र आएगा तो यह फैट आपधान में रखिएगा ठीक है ठीक है तो यूनियन मिनिस्टर फॉर रूरल डेवलप्मेंट और पंचाहिती राज गिरी राज सिंग और लिटिनेंट गवरनर यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर के मनुद सुना सिना इन्होंने उद्गाटन किया इस परटिकुलर मेले का 4 फेबरी 2023 को एक्वाप्लेक्स क्राउन में जम्मू के अंदर बागे बहू में मेले के दुरान सेल्फ हेल्प ग्रूप जो महिला की हमें देखने को मिले ये 25 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी के आई हैं जिन्होंने पार्टिसपेट किया है 11 दिन का ये मेला हम लोग को देखने को मिलेगा आटिशन्स और सेल्फ हेल्प ग्रूप की महिलाओं के लिए जो अपने क्राउट्स हैंडलूम और फूट्स को शोकेस करेंगी सार्स मेला जो सरस मेला जो हम लोग को देखने को मिलता है तो उसको जो है वो सरस अजीवी का मेला के नाम से भी जाना जाता है ये एक platform प्रोवाइट कराता है गाउचेतरों की जो self-help group की जो महिला है कि वो अपने product को promote कर सकें, sell कर सकें और ये एक platform प्रोवाइट कराता है rural self-help groups की महिलाओं के लिए कि वो marketing जो है वो कर सकें, इस particular platform के जरी है अब कैरला से related एक news है, कैरला के finance minister के एन बाग गोपाल ने present किया है budget financial year 2023-2024 का तो कैरला सरकार जो है वो 85,000 increase जो है वो करेंगे करेंट 85,000 नहीं होगा, पिच्च्च्च्च्ची हजार I don't know कि क्यों जवलिया है लिखा यह, 85,000 is not the amount, नहीं रुख जाओ, यह कुछ गडबल है इन्होंने कुछ printing mistake होईगी, आप तो बस ध्यान में रखो कि कैरला के अंदर बजट हम लोग को देखने को मिल रहा है, right, 2000 करोड रुपे का बजट जो है, महंगाई को control करने के लिए allocate किया गया है इन्फलेशन मुद्रा फीसदी को control करने के लिए allocate किया है 6000 करोड रुपे allocate कियेगा है rubber subsidy के लिए और 1000 करोड रुपे allocate कियेगा है make in कैरला प्रोजेक्ट के लिए 230 करोड रुपे allocate कियेगा है मनरेगा के लिए मात्मा गांदी, National Rural Employment Guarantee इसकीम के लिए budget का proposal यही है कि वो social security says जो है वो fuel और liquor पे introduce करेंगे says का मतलब क्या होता है says मतलब tax के ओपर tax लगना तो social security का says जो है वो यानि कि अब says fuel के ओपर और liquor के ओपर जो है ब लगेगा ठीक है state budget जो है उसने increase कर दिया है one time tax नई गाडियों के लिए stem duty जो है उस पे जो registration जो होता है जो मलब flats और apartments का तो stem duty की fees भी जो है वो 5-7% जो हो बढ़ा दी गई है केरला के important products जिनकी value जो है वो लगबग 1,28,000 करोड रुपे जो हो बताई जा रही है सरकार ने allocate कि है 971 करोड रुपीज जो है वो agriculture sector के लिए और 6,294 करोड रुपे रूरल development के लिए अब महमार की बात हो रही है महमार स्टेट administration council ने declare किया है martial law 37 टाउन में आपको अल्रेडी पता है कि महमार के अंदर जो है वो अभी हम लोग को military रूल जो है वो देखने को मिल रहा है तो स्टेट administration council जो महमार की है टाउन्स बगेरा भी याद रखनी किया आवशकता नहीं है अब आपको अर्रेडी बता है कि महमार के अंदर military control हमें देखने को मिल रहा है बहुत जादा मातरा में लोगों को जो है वरेस्ट जो हम लोगों ने किया हुए तो मार्शेल लोग का मनला वही direct military control military के पास unlimited power हम लोग को देखने को मिलती है यह ही मलब कुछ areas ऐसे थे जो थोड़े से autonomous थे तो उस पर भी हो इनों ने वो control अपना कर लिया है अब एक महराश्ट से related news आ रही है जै जै महराश्ट रमाजा यह महराश्ट का state song जो है सभी के सभी सरकारी प्रोग्राम जितने भी होते हैं वहाँ पर national anthem के बाद यह वाला song जो है वो चलाए जाएगा schools वगरा में भी जो है वो national national anthem state anthem daily prayers के लावा यह वाला काना जो है वो बजएगा पतलब इसको compose किस ने किया है राजा नीर्थन बाड़े और इसको गाया है शहीर साबलेन है ठीक है ठीक है बस इतनी सी तीज़ भी ध्याम में रोक और कुछ नहीं है वर्ल्ड cancer day 2023 जो है वो observe किया जाता है 7 November को याद रखिएगा इस दिन awareness promote की जाती cancer से related ठीक है इस समय जो है वो sign किया था charter of Paris against cancer सन 2000 में पहला world summit against cancer भी जो है वो Paris में हुआ था इसको organize किया था union for international cancer control के तोरा और theme 2030 की है close the care gap चीक है कीमो धरैपी का उपयोग जो है वो किया जाता cancer के treatment के लिए ministry of corporation ने M.O.U. sign किया है जिसके त्रू primary agricultural credit society को help मिलेगी कि वो service जो है वो offer कर सके common common service center आपको बता हो नो common service center जहापर सभी सरकारी services जो है वो available हो जाकि आप सभी सरकारी services जो है वो available कर सकते तो M.O.U. जो है वो sign किया है जिसके त्रू primary agriculture credit society जो है वो operate कर सकती है जाइजा common service center के तुरू तो बस इतनी जीज़ आप ध्यान में रखिएगा ठीक है primary agriculture credit society जो है वो इंडिया की smallest cooperative credit institution है यानि कि एक credit दे सकती है अब ये common service center के तौर पर भी open होगी ठीक है M.O.U. ministry of corporation ministry of electronics and information technology नाबाड common service center e-governance services इंडिया लिमिटेड जो न्यू देली में है तो बहाँ पर बलाई ये agreement जो है वो न्यू देली में sign हुआ इन सब के बीच में M.O.U. के according primary agriculture service center जो है वो अब common service center के तौर पर जो है वो काम करेंगे 300 से भी जादा services इसके अंदर जो है वो rural population को जो है वो मिलेगी इसके जरीए डिजिटल सेवा portal जो common service center की scheme का हमें देखने को बलता है तो वहाँ पर इसको list कर दिया गया है primary agriculture credit society को भी रही ठीक है P.A.N. permanent account number pan card होता ना आपका तो pan का उपयोग जो है वो किया जाएगा identification के लिए सभी के सभी digital systems में सरकारी agencies के तो याद रखिएगा panic दस digit का number होता है pan का याद रखना है आपको income tax department जो हो अलॉट करती है individuals को pan card होगा आपके पास भी तो दस digit का number उसमें हमें देखने को बलता है देखो विवाद से विश्वास scheme 2 जो है ये लाई जा रही है commercial disputes को settle करने के लिए आपको गर जो students अवारे जो main UPST के current affairs की class cover करने तो आपको शायद पता हो कि जब कल यह वाला topic हम लोग पढ़ रहे थे तो विवाद से विश्वास scheme के वारे में कुछ अलग ही लिखा हुआ था बट विवाद से विवाद से विवाद से विवाद स्कीम commercial disputes को settle करने के लिए है में यह चीज़ आप रहता है यहाँ पर यह चीज़ सही लिए है पैन की बारे में बात करें तो यह unique identifier है जिसको Indian Income Tax Act 1961 issue करती है Indian Income Tax Department जो है Central Board of Direct Tax के Supervision के तहट इसको जारी करती है यह identification citizenship की identification के तौर पर जो है वो ऐसे प्रूफ के तौर पर कई पर मांग लेते हैं बट आक्च्वल में यह identification प्रूफ है पट citizenship का प्रूफ जो है वो यह नहीं है ठीक है तो यह fact धान रखना क्योंकि पैन जो है वो foreigners को भी issue होता है यह income tax file करने के लिए जरूरी होता है तो यह सब चीजे तो आपको अरड़ी पताईए चलो अब एक नाच शिंडे महराश्टरकार ने डिक्लेयर किया है एक सॉंग को स्टेट सॉंग के तोर पर क्या नाम है स्टेट सॉंग का जै जै महराश्टर माजा राइट तो यह सॉंग है तो थीम जो है वो वर्ल्ल कैंसर डे की हम लोग को क्या देखने को मिल रही है close the care gap अब इसमें से आपको correct statement जो है बताना है एक MOU जो है वो sign हुआ है जिसके थूँ PACS जो है वो common service center के तोर पर operate करेगी बिल्कुल साइँ PACS जो है वो provide कराएगी सभी प्रकार की services जो लिस्टेट है डिजिटल सेवा पोर्टल के अंदर common service center scheme के थूँ बिल्कुल साइँ दोनों ही statement बिल्कुल correct है ठीक है अब यह pen card से related topic हम लोग को अने भी जो है वो बड़ा तो यही है कि सभी के सभी digital system जो है उसके लिए बताय जा रहा है कि सरकार जो है वो pen card भी as a identifier के तोर पर मांग सकती है कौनजी country ने भी announce किया है अपना एक नया 5 डॉलर का note जिसमें king charles 3rd की image जो है वो नहीं है तो उस्ट्रेलिया फिर SARS सरस मेला की बात करें तो जम्मू इन कश्मीर के अंदर सरस मेला हम लोग को देखने को मिल रहा है 4 से 14 February है क्या ठीक है हाँ यह इतने समय के लिए जम्मू में तो देखने को मिल रहा है यूने डिरेटरी जम्मू इन कश्मीर के मनोज सिना हमें देखने को मिल रहा है उन्होंने इस मेले का उद्गाटन जो है वो 4 February 2013 को जो है वो किया है तो इसमें उद्गाटन यह डेट से रेलेटेट एक न्यूस है वो हम लोग को देखने को मिल रही है यूनियन मिनेस्टर और गिरीराज सिंह के साथ इन्होंन बिल्कुल सही है यह ही करेक्ट होगा अकेले नहीं किया है, किसी के साथ भी किया है, इसलिए पूरा स्टेटमेंट पढ़ना जरूरी होता है, नहीं तो गड़बड हो जाती है अब देखो, कॉंसे स्टेटमेंट जो है, वो कैरला बजट से रिलेडेट सही है, तो बजट ने ऐलोकेट किया है, दो हजार करोर, देखो, दो हजार करोर इंफलेशन के लिए, तो चीज हमने करेक्ट है, यह बिल्कुल सही है इस्टेम ड्यूटी जो है, उस पर वो बढ़ा दिया गया, पाथ से साथ परसेंट जो है, फ्लाइट और अपाटमेंट पर इस्टेम ड्यूटी बढ़ा दिया गया, यह बिल्कुल सही कौन सी कंट्री है, इंडिया की नेबरिंग जहाबर मार्शियल लौर डिकलेर हुआ है, मेहममार, तो हमको अरड़ी पता है लाल चंदन जो है, यह स्पीसी जो है, वो ट्रॉपिकल ड्राइड ऐसीडियस फॉरेस्ट में कहा पर पाई जाती है, आंध्र प्रदेश महीं पर इसकी तसकरी की किसस हम लोग को नजर आए यूनियन मिनिस्टर जीतेईन सिंग ने रिसेंटली कहा है कि टोटल कितना पेलोड है, अब यह तो को डिरेक्ट कोशन है सागए, 111 का पेलोड हम लोग को लिखने को आइडेटिफाय हुआ है, इंडियन ऑब्जेक्स का जो की धरती के चक्कर लगा रहा है तो यह था गया, इस पूरा वोलो टॉपिक उबीद करता हूँ, पूरी चीज आपको अच्छे से क्रिस्टल किया सन में आगई होगी, तो चलिए हम लोग मिलेंगे आप नेक्स लेक्च्छर में, तब तक लिए बाबाई, टेक केर, हैव ग्रेट एहाइट, चैहन